बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel Law Students Platform। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे difference between tort and contract. Tort और कॉन्ट्रैक्ट के बीच में क्या डिफरेंस है। तो पहला डिफरेंस है duty towards every person of the society, everyone is bound to protect and respect everyone's right. यानी Tort में जो है सारे पर्सन्स की ड्यूटी होती है, सारे इंडिविजुअल्स की ड्यूटी होती है कि वो सबके राइट्स की रिस्पेक्ट करें और उसको प्रोटेक्ट करें, ठीक है। और जबकि जो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टी कॉन्ट्रैक्ट है, ओनली कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज है ड्यूटी, जबकि कॉन्ट्रैक्ट में कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज़ में जो लोग शामिल हैं उनकी ही ड्यूटी होती है कि वो अपनी ड्यूटी को फुलफ़िल करें। अब मिसाल के तौर पर Tort में यानी कि सारे पर्सन की ड्यूटी होती है, यानी अगर आपका घर है तो आपके घर के आगे मैं कार खड़ी नहीं कर सकता, ये मेरी ड्यूटी है कि मैं आपके राइट की रिस्पेक्ट करूं या आपके राइट का प्रोटेक्ट करूं, ठीक है। या मेरा आपके साइड में घर है तो मैं फुल आवाज़ में सॉन्ग्स नहीं चला सकता, यानी कि ये एक नॉइज़ पॉल्यूशन हो जाएगी, ये एक किस्म की न्यूसेंस है, तो ये मैं नहीं कर सकता। या मेरे घर से कोई आपकी तरफ हीट आती है तो वे ये भी एक किस्म की न्यूसेंस है जो कि मुझे आप जो कि मैं आपके राइट को वायलेट कर रहा हूँ। या मेरे घर में पेड़ है, उसकी ब्रांचेज आपके घर में गिर रही हैं, तो ये भी आपका एक राइट वायलेट हो रहा है जो कि न्यूसेंस है Tort में। तो Tort में मेरी ड्यूटी है कि मैं आपकी जो है राइट और राइट की जो है रिस्पेक्ट करूं और प्रोटेक्ट करूं, ठीक है। जबकि कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज़ में सिर्फ कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज़ में जो लोग शामिल हैं उनकी ड्यूटी होती है कि वो जो टर्म्स और कंडीशंस हैं उसको जो है फुलफ़िल करें। जैसे मैंने आपको कहा कि मैं आपको मोबाइल दूंगा, आप मुझे पैसे दो, ठीक है। तो यहाँ पर हम दोनों की ही सिर्फ ड्यूटी है कि मैं आपको पैसे दूँ, आप मुझे मोबाइल दो, तो यहाँ कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज़ में जो है ड्यूटी होती है। Tort is committed without consent while contract is committed based on the consent of parties. जो Tort होता है किसी भी बंदे के कंसेंट के बगैर कमिट होता है, जबकि जो कॉन्ट्रैक्ट होता है उसमें जो पार्टीज़ होती हैं उनकी कंसेंट से जो है कमिट होता है। जैसे मैंने जो है आपके घर में पत्थर फेंका या बाल फेंका या मैंने ट्रेसपास किया, तो यहाँ पर आपकी कंसेंट शामिल नहीं है, मैंने ये Tort कमिट किया, ठीक है। जबकि जो कॉन्ट्रैक्ट है वहाँ पर हम दोनों की जो है कंसेंट शामिल होती है। जैसे मैंने आपको कहा कि मैं आपको पैसे दूंगा, आप मुझे मोबाइल दो, तो ये एक किस्म की जो है कंसेंट है, तो यहाँ पर कंसेंट शामिल होती है। कॉन्ट्रैक्ट तब होता है जब कंसेंट शामिल हो और वो विदाउट कंसेंट होता है, ठीक। Tort में कहता है कि right in rem is violated without any contract. जो Tort में बंदे का जो राइट इन रेम होता है वो वायलेट होता है विदाउट एनी कॉन्ट्रैक्ट। और जो कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच होता है, breach of contract occurs when contracting parties does not perform as per agreed task. यानी Tort में मिसाल के तौर पर मेरे घर के आगे मेरी कार खड़ी है, आपने आके उस पर स्क्रैच दे दिया, तो आपने मेरा राइट इन रेम वायलेट कर दिया, यानी कि ये आपने Tort किया, ठीक। तो यहाँ पर किसी किस्म का कॉन्ट्रैक्ट नहीं था, आपने मेरा राइट इन रेम वायलेट किया। जब ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट तब होता है जब जो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज़ में मौजूद लोग होते हैं वो वो काम नहीं करते जो कॉन्ट्रैक्ट में काम कहे गए थे। मिसाल के तौर पर जैसे मैंने आपको कहा कि मैं आपको दस हज़ार दूंगा, आप मुझे मोबाइल दे देना, तो यहाँ पर हमारे एक टर्म्स एंड कंडीशंस थे। तो ये ब्रीच कब होगा? ये ब्रीच तब होगा यानी कि आप आपको मैंने दस हज़ार गए थे, आपने मुझे आठ हज़ार दिए, तो ये ब्रीच हो सकता है, तो मैं आपको मोबाइल नहीं दूंगा। तो ये कॉन्ट्रैक्ट में ये जो कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच होता है वो तब होता है जब जो कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज़ हैं वो एज पर टास्क वो काम नहीं करती जो कॉन्ट्रैक्ट में कहे गए थे। Tort में जो Tort में अनलिक्विडेटेड डैमेजेस होते हैं और कॉन्ट्रैक्ट में लिक्विडेटेड डैमेजेस होते हैं। अनलिक्विडेटेड का मतलब है यानी वो जो काम है वो फिक्स नहीं होता, यानी कि अगर आपने ट्रेसपास किया या डिफेमेशन किया या फिर न्यूसेंस किया तो वहाँ पर कहीं पर ये फिक्स पेनल्टी या डैमेजेस लिखे नहीं हुए हैं, वो जज सिचुएशन देख के आप पे जो है डैमेजेस आयद करेगा। जबकि जो कॉन्ट्रैक्ट है यानी कि अगर आप कॉन्ट्रैक्ट ब्रीच करते हो तो उसकी जो सज़ा है वो लिखी हुई है सेक्शंस में, Contract Act 1872 में लिखी हुई है। और Tort में ऐसा कुछ भी सज़ा वगैरह नहीं लिखी हुई, वो जो जज है वो सिचुएशन देख के लगाएगा। इसलिए कहा जाता है कि Tort में अनलिक्विडेटेड डैमेजेस होते हैं और कॉन्ट्रैक्ट में लिक्विडेटेड डैमेजेस होते हैं। और जो Tort होता है वो अनकोडिफाइड होता है और कॉन्ट्रैक्ट कोडिफाइड होता है। अनकोडिफाइड यानी कि इसमें कोई सेक्शंस नहीं होते, कोई तरतीबवार नहीं होती, और कॉन्ट्रैक्ट में सेक्शंस वगैरह होते हैं, इसलिए इसको कोडिफाइड कहा जाता है। और person injured may be entitled for damages which he has not actually suffered. Tort में बंदा वो भी डैमेजेस ले सकता है जो कि उसने एक्चुअली सफ़र नहीं किए। मिसाल के तौर पर अगर किसी ने भी आपके घर में ट्रेसपास किया, आपका कोई भी नुकसान नहीं हुआ, एक्चुअल डैमेज आपका कोई भी नहीं हुआ, फिर भी आप उससे डैमेजेस ले सकते हैं ट्रेसपास के, यानी कि ये मेरे घर में दाखिल हुआ, दाखिल होना ही जो है ये एक Tort है, तो वो आप उससे डैमेजेस ले सकते हैं जबकि आपको एक्चुअल डैमेज हुआ ही नहीं। जबकि कॉन्ट्रैक्ट में the party is entitled only for the actual damage. Contract में जब आप जब तक आपको एक्चुअल डैमेज नहीं होता तब तक आपको जो है डैमेजेस नहीं मिलते। Tort is applicable on minor also, so minor has right to claim the damages in the case of tort. जो Tort है वो माइनर्स पे भी जो है एप्लीकेबल है, यानी कि अगर आपने किसी भी माइनर के साथ कुछ Tort किया है, उससे मोबाइल छीनी है या उसको जो है उसके घर में ट्रेसपास किया है, तो वो भी डैमेजेस क्लेम कर सकता है। लेकिन agreement with minor is null and void, और जो कॉन्ट्रैक्ट है वो माइनर के साथ कभी भी नहीं हो सकता। जो आपने उसके साथ एग्रीमेंट किया है वो वॉइड होता है, यानी कि वो आप कोर्ट में जो है इन्फोर्स नहीं कर सकते। यानी कि अगर आपने किसी भी दस साल के बच्चे को दस हज़ार रुपये दिए और वो आपको नहीं दे रहा, तो आप उसके खिलाफ कोर्ट में जो है केस दाखिल नहीं कर सकते, क्योंकि लीगली माइनर्स के साथ एग्रीमेंट जो होता है वो वॉइड होता है। ठीक है ना। Damages are decided according to the circumstances, it varies from case to case. Tort में जो डैमेजेस होते हैं वो सर्कमस्टेंसेस को देख के जज जो है डैमेजेस आयद करता है। जैसे मैंने आपको बताया कि इसमें कोई भी डैमेजेस फिक्स नहीं होते। जज वहाँ पर सिचुएशन को देखता है, केस की सिचुएशन को देखता है और देखता है कि जो प्लेंटिफ है वो किस हद तक जो है वो इंजूर हुआ है, उसके मुताबिक जो है वो डैमेजेस को डिसाइड करता है। Damages are awarded as per the contract terms and conditions. जो कॉन्ट्रैक्ट में डैमेजेस होते हैं वो टर्म्स और कंडीशंस पे होते हैं। यानी अगर दो पार्टीज़ कोई कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं और उस कॉन्ट्रैक्ट की जो टर्म्स और कंडीशंस हैं उसके मुताबिक, यानी कि अगर कोई भी बंदा ब्रीच करता है कॉन्ट्रैक्ट और उस पर जो है उसकी टर्म्स और कंडीशन में लिखा हुआ है कि इसके इतने डैमेजेस होते हैं तो उसको वो ही डैमेजेस मिलेंगे। जबकि वहाँ पर जो है डैमेजेस डिसाइड होते हैं सिचुएशन को देख के, ये केस टू केस चेंज होते रहते हैं। No privity between the parties needed. Parties के बीच में कोई भी प्रिविटी नहीं होती और कॉन्ट्रैक्ट में जो है प्रिविटी होती है, ठीक है, प्रिविटी इज़ एसेंशियल। यानी कि अगर दो पार्टीज़ हैं वो आपस में जो है सलाह मशवरा करके वो प्रिविटी करते हैं, वहाँ पर तो कोई प्रिविटी नहीं होती। यानी कि अगर आपसे कोई भी डिफेम आपको करता है तो वो आपसे पूछेगा थोड़ी। और tort is concern about about loss. जो Tort जो ताल्लुक़ रखता है वो उसका बिलोंग है लॉस के साथ, यानी कि अगर किसी का भी लॉस है तो tort is concern about loss. और कॉन्ट्रैक्ट जो है, contract is related to agreement as and commitment. यानी कि अगर कोई भी बंदा एग्रीमेंट करता है और कमिटमेंट करता है, यानी मैंने आपको पैसे दिए तो ये हम दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट था। एग्रीमेंट किस चीज़ का था? कमिटमेंट का, यानी कि कोई काम करना है, करना कौन सा है, यानी कि मैं आपको पैसे दूंगा आप मुझे मोबाइल दोगे, ठीक ठीक। तो दोस्तों ये थे डिफरेंसेस Tort और कॉन्ट्रैक्ट में। अगर आपको डिफरेंस बिटवीन Tort और क्राइम की वीडियो चाहिए तो उसकी भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। और अगर आपको इसी टॉपिक के नोट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रहा हूँ, उस पर क्लिक करके आप इसी टॉपिक के नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हो।
अगर आपको लॉ के रिगार्डिंग किसी भी टॉपिक की वीडियो चाहिए तो वो टॉपिक लिख के साथ में Law Students Platform लिख के यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो आपको सबसे पहले मेरी ही वीडियोस मिल जाएंगी, जिससे आप अपना ईजिली कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं।